So hey my dear cuties welcome back to my channel love is life 2.0 then आप सुन रहे हो मैं lady doctor. सो गाइस इस एपिसोड के लास्ट पार्ट में कुछ ऐसा हुआ था कि जो डॉक्टर अनाया रहती है, वो ऑफिसर कशिश को वहाँ पे अकेले जाने के लिए बिल्कुल भी मतलब राज़ी नहीं थी कि यार आप अकेले मत जाओ बोल के। लेकिन ऑफिसर कशिश अपनी जिद में थी, वहाँ से चली जाती है, उनको बोलती है कि आप इनका ध्यान रखिए। वो लड़की वहीं पे बैठी थी और डॉक्टर अनाया की साइड देख रही होती है। डॉक्टर अनाया भी उसके साइड देखती है, बोलती है ठीक है बट अपना ध्यान रखना। तो ऑफिसर कशिश बोलती है हाँ ठीक है। ऐसे बोल के वहाँ से वो निकल जाती है। डॉक्टर अनाया उस लड़की के साथ ही बैठी रहती है, बहुत ज़्यादा उससे बात करने का ट्राई कर रही होती है, लेकिन वो लड़की एकदम गूँगी के साइड चुपचाप वहाँ पे बैठी थी, कुछ ज़्यादा बात नहीं करती है, जिससे अनाया का पारा बहुत ज़्यादा हाई हो रहा था। लेकिन वो खुद के ऊपर कंट्रोल करके कशिश के बातों का आ, मतलब ध्यान रखती है। तो उधर जो ऑफिसर कशिश रहती है उस रूम में चली जाती है जहाँ पे वो बंदा आई मीन गैंगस्टर था। गैंगस्टर जब वॉशरूम से फ्रेश वगैरह होकर वहाँ पे आता है तो देखता है कि वहाँ पे उसका पपी नहीं है, तो आसपास वो देखता है तो उसके सामने ऑफिसर कशिश आती है। तो ऑफिसर कशिश को देख करके गैंगस्टर बोलता है तुम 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 कौन हो, मतलब कोई न्यू मेंबर मेरे गैंग में हो क्या, मैंने तो तुम्हें देखा नहीं है। तो ऑफिसर कशिश हंसते हुए बोलती है तुमने मुझे नहीं पहचाना। तो सामने से वो बंदा थोड़ा सा मतलब डाउट में आ जाता है कि यार मैंने इसको कहाँ देखा है। तो ऑफिसर कशिश हंसते हुए बोलती है मैं हूँ मैं हूँ मिस्टर, अब भी नहीं पहचाना तो मैं कुछ नहीं कर सकती। तो सामने से वो बंदा गुस्से से बोलता है तो तुम हो ऑफिसर कशिश। तो बोलते हैं हाँ इतना जल्दी आपने मुझे पहचान लिया, कुछ ज़्यादा ही मतलब जल्दी नहीं पहचान लिया। तो सामने से गैंगस्टर गुस्से से बोलता है जितनी भी जल्दी से तुम्हें पहचाना हूँ ना उतनी ही जल्दी तुम्हें मार डालूंगा। ऐसे बोल के गैंगस्टर उसके साइड गुस्से से बढ़ता है। तो ऑफिसर कशिश बोलती है हाँ क्यों नहीं, ट्राई कर लो। तो उसका जो फर्स्ट वार था वो अपने साइड मतलब नहीं लेती है, साइड हो जाती है, जिसकी वजह से उसका वार जो है लेफ्ट साइड उसके बगल में होकर गुजर जाती है। तो सामने से वो बंदा बोलता है तुम एक जगह खड़ी नहीं रह सकती हो। तो ऑफिसर कशिश बोलती क्या हुआ, क्या तुम तभी वार कर सकते हो कि कोई बंदा एक जगह पे खड़े हो, तुम एक लड़की लड़की को भी हरा नहीं सकते हो क्या? ऐसे बोल के ऑफिसर कशिश जो है उसे गुस्सा दिलाना स्टार्ट कर देती है। तो जो गैंग लीडर गैंग लीडर जो गैंगस्टर रहता है वो गुस्से में आ जाता है, वो भी उसके ऊपर धड़ाधड़ मतलब वार करने स्टार्ट कर देता है बिना रुके, जिसकी वजह से ऑफिसर कशिश को थोड़ा दिक्कत हो रहा था, लेकिन वो उसके वार को डॉज करने का ट्राई कर रही होती है। हर वार को डॉज नहीं कर पाती, लेकिन कुछ वार उसको लग जाते हैं, लेकिन इन सब की परवाह ना करते हुए वो भी उसके साइड बैक फाइट करती है। इसी बीच ऑफिसर कशिश जो रहती है उसकी नज़र डोर के ऊपर पड़ती है, जहाँ पे डॉक्टर अनाया भागी भागी वहाँ पे आती है। तो उसके साइड देख करके जो ऑफिसर कशिश रहती है गुस्से में आते हुए बोलती है मैंने तुम्हें वहाँ पे रहने के लिए बोला था ना। तो बोलती है आप मुझसे बात मत करो, फाइट पर ध्यान दो, ऐसा ना हो कि आपको चोट लग जाए। तो ऑफिसर कशिश बोलती है मैं अपने फाइट पे ध्यान दे रही हूँ। ऐसे बोल के वो फाइट भी कर रही होती है, उससे बात भी कर रही होती है। तो सामने से जो गैंगस्टर रहता है वो गुस्से में आते हुए बोलता है तुम मुझसे फाइट कर रहे हो, तुम मुझसे बात करो, उधर किधर बात कर रही हो। तो सामने से वो देखता है कि सामने एक और लड़की है, तो बोलती है वाह क्या बात है, अगर मैं तुम दोनों को हरा लूँ तो तुम्हें ज़िंदगी भर के लिए अपना पैट बना के रखूंगा। ऐसे बोल के वो गैंगस्टर जो है और गुस्से से और भी राक्षस वाला जो डेविल वाला स्माइल रहता ना, राक्षसों वाली, आहा, वो सेम वाला मतलब स्माइल के हंसने लगता है, जिसको देख करके डॉक्टर अनाया जो रहती है बोलती है अच्छा तुम मुझे पैट बनाओगे, बनाकर दिखाओ। ऐसे बोल के वो भी उस फाइट को ज्वाइन करती है और इन तीनों के बीच मतलब घमासान फाइट स्टार्ट हो जाता है। डॉक्टर अनाया और हमारी ऑफिसर दोनों मिलकर उस गैंगस्टर की अच्छी खासी धुलाई कर रहे होते हैं। इसी बीच गैंगस्टर के हाथ में एक नाइफ आ जाता है, जिसकी वजह से ये दोनों उससे थोड़ा दूर हो, हो जाते हैं। तो सामने से वो गैंगस्टर बोलते हैं क्या हुआ, अब तुम मुझसे दूर क्यों जा रहे हो, आओ पास आओ। तो ऑफिसर कसी जो रहती है डॉक्टर अनाया को साइड करते हुए बोलती है यहाँ पे चुपचाप खड़ी रहो, आगे जाने की जरूरत नहीं है। तो डॉक्टर अनाया बोलती है तुम मेरे ऊपर इस तरीके से रौब क्यों झाड़ते हो, मैं तुम्हारे उस ऑफिस में नहीं हूँ, ऑफिस से बाहर हूँ, तो यहाँ पे मेरी भी चलेगी। तो ऑफिसर कशिश और इन दोनों के बीच फिर से बहस होना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से जो डॉन रहता है, आई मीन जो गैंगस्टर रहता है, उसको गुस्सा आना स्टार्ट हो जाता है। बोलता है तुम दोनों इस तरीके से क्यों लड़ रहे हो कुत्ते बिल्ली की तरह, यहाँ मुझसे फाइट कर रहे हो या फिर खुद एक दूसरे से फाइट कर रहे हो। ऐसे बोल के वो बंदा जो रहता है इन दोनों के ऊपर गुस्सा कर रहा होता है। तभी दोनों एक साथ बोलते हैं तुम चुप रहो, आई वाज समझ में शट ऐसे बोल के दोनों एक साथ बोलते हैं। तो वो गैंगस्टर जो है फिर से ज़्यादा मतलब जो नॉर्मल हो गया था वो फिर से ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और बोलते हैं तुम्हारी तो, ऐसे बोल के वो आगे नए बढ़ाते हुए हमारी डॉक्टर अनाया के साइड बढ़ जाता है। डॉक्टर अनाया दो मिनट के लिए शॉक्ड हो जाती है, लेकिन ऑफिसर कसी जो है उसके सामने आ जाती है और उसके वजह से वो चोट ऑफिसर को लग जाता है। ऑफिसर जो है उस चोट को एक हाथ से पकड़ती है और दूसरे हाथ से उस मतलब बंदे का कॉलर पकड़ती है और उसे दूर करते हुए एक लात मारती है, जिससे वो बंदा दूर जाकर गिरता है। तो डॉक्टर अनाया जो रहती है ऑफिसर कशिश को इस हालत में देखकर खुद बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और उसे अपने बाहों में लेते हुए बोलती पागल हो, मैं उसे रोक सकती थी, तुम्हारी ज़रूरत नहीं थी, इस तरीके से बीच में आने की कोई नीड नहीं थी। ऐसा बोल के वो ऑफिसर कशिश के ऊपर चिल्ला रही होती है। ऑफिसर कशिश बोलती है फाइन, शांत रहो, मैं ठीक हूँ, तुम तुम जाओ उस बंदे को देखो बस। तो ऑफिसर कशिश की बात सुन के डॉक्टर अनाया गुस्से से बोलती है इसकी तो मैं, बट पहले तुम्हें मुझे हॉस्पिटल ले जाना चाहिए। तो बोलते मैं ठीक हूँ, जाओ उसे पकड़ो। ऐसे बोल के उसे मतलब उस बंदे के साइड भेज देती है और वो बंदा जो है मौके का फ़ायदा उठाकर वहाँ से निकलने का ट्राई भी कर रहा होता है। इसी बीच वो ऑफिसर कशिश रहती है वो डॉक्टर अनाया को वहाँ से भेजती है, तो अनाया जो रहती है वहाँ से निकल जाती है उस गैंगस्टर के पीछे। गैंगस्टर भागते भागते बहुत आगे चला गया था। तो ऑफिसर कशिश जो रहती है डॉक्टर अनाया को जाते हुए देख रही होती है, उसकी आंखें धीरे धीरे बंद होना भी स्टार्ट हो जाता है। डॉक्टर अनाया उस बंदे को पकड़ती है और बोलती है तुम्हारी इतनी हिम्मत, तूने मेरे प्यार के ऊपर हमला किया। इस वर्ड का यूज़ करते हुए डॉक्टर अनाया उसके ऊपर फाइट करने स्टार्ट कर देती है। वो बंदा जो है उस फाइट को मतलब रोकने का ट्राई कर रहा होता है, उस मतलब हर उस मुक्के को डॉज करने का ट्राई कर रहा होता है, लेकिन वो उससे हो नहीं पा रहा होता है, क्योंकि इस टाइम डॉक्टर अनाया बहुत गुस्से में थी, जिसकी वजह से उसका फाइट का जो स्किल था ऑटोमेटिकली फास्ट होना स्टार्ट हो गया था, जिसे वो बंदा देख भी नहीं पा रहा था, वो उसे डॉज नहीं कर पा रहा था। उसका हर एक वार उसके फेस पे जा रहा था, कभी उसके नेक पे, कभी उसके चेस्ट पे, जिसकी वजह से वो बस कराह रहा होता है, डर के सॉरी दर्द की वजह से चिल्ला रहा होता है। बट इस टाइम ऑफिसर कशिश के बारे में सोच के डॉक्टर अनाया जो रहती है ऑटोमेटिकली गुस्सा हो रही होती है और उसके अंदर का गुस्सा उसके हाथों से उस बंदे के फेस, चेस्ट एंड टमी पे लग रहा होता है। वो बंदा बहुत ज़्यादा दर्द में चिल्ला रहा होता है। इसी बीच उसके हाथ में एक स्टिक आ जाती है और उस स्टिक को उठा करके उस बंदे के साइड बहुत गुस्से से मारने स्टार्ट कर देती है। उसके हर एक वार से उस बंदे के बॉडी पे एक चोट हर जगह उसके बॉडी पे जहाँ जहाँ भी लगता था वहाँ से चोट होना स्टार्ट हो जाता था। देन उसके चोट से ब्लड भी आना स्टार्ट हो जाता है। उस बंदे का हालत बहुत ज़्यादा ख़राब था, जिसे वो बंदा जो है खुद पागलों की तरह मतलब दर्द से कराह रहा होता है। इस बीच वो बार बार डॉक्टर अनाया को बोल रहा होता है प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मुझे जेल में डालना है डाल दो, लेकिन इस तरीके से मुझे टॉर्चर मत करो। ऐसे बोल के वो बार बार रिक्वेस्ट कर रहा होता है, लेकिन डॉक्टर अनाया बिल्कुल भी अपने सेंसेस में नहीं थी। इस बीच वो उसे इतना मारती है, इतना मारती है कि वो बंदा अधमरा हो जाता है। जब वो अधमरा हो जाता है तो उसके गले से मतलब उसके नेक के ऊपर अपना हाथ बहुत तेज़ी से मारती है और उसके गला दबाते हुए बोलती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे प्यार के ऊपर चोट लगाने की? तुमने पता है क्या किया है? अगर उसे कुछ भी हो गया ना तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। अभी तो तुम्हें मैं इसी हालत में छोड़ रही हूँ, लेकिन अगर उसे कुछ भी हुआ ना तुम्हें जिंदगी भर टॉर्चर करूंगी, इस तरीके से टॉर्चर करूंगी ना तुम्हें कि तुम मौत के लिए मुझसे भीख मांगो, लेकिन वो भीख भी तुम्हें नहीं मिलेगी। ऐसे बोल के उस बंदे को फिर से ज़मीन में मतलब धक्का मार देती है, जिसकी वजह से उसके सर पे चोट लग जाता है। डॉक्टर अनाया उसे छोड़कर अपनी कशिश के पास चली जाती है। कशिश के पास जाती है तो देखती है कि कशिश वहीं पे उसी पोजीशन में लेटी है और वो बहुत ज़्यादा पेन में थी। उसके चोट को देख करके डॉक्टर अनाया वहीं पे सॉफ्ट तरीके से खड़ी हो गई थी, एकदम सॉफ्ट हो गई थी। वो मतलब बहुत डर रही होती है। उस ब्लड को देख करके उसके हाथ पैर कांपना स्टार्ट हो जाते हैं। उसने अभी तक कितने सारे डेड बॉडी को हाथ लगाया था, कितने सारे डेड बॉडी को चीर फाड़ किया था, लेकिन फर्स्ट टाइम उसका हाथ इस तरीके से कांप रहा था, इस तरीके से उसका बॉडी शिवर कर रहा था डर की वजह से। उसे खुद को मालूम नहीं था कि ये सब क्यों हो रहा है। एंड जो डॉक्टर अनाया थी वो ऑफिसर कशिश के पास जाती है। ऑफिसर कशिश के पास जाते ही उसके सर को अपने गोद में रखते हुए बोलती है, hey please wake up, don't worry, किसी भी टाइम हमारी हेल्प के लिए कोई आ जाएगा, प्लीज़ अपनी आंखें बंद मत करो। ऐसा वो बार बार ऑफिसर कशिश को बोल रही होती है, लेकिन देखते हैं कि ऑफिसर कशिश की आंखें बंद हो रही हैं तो तो डॉक्टर अनाया खुद को काबू में लाती है और उसे अपने गोद में उठाती है। गोद में उठाने के बाद वो धीरे धीरे करके एक एक कदम बढ़ रही होती है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसके पैर जम गए हैं, उसके हाथ पैर बहुत ज़्यादा काँप रहे हैं। वो डॉक्टर अनाया जो रहती है ऑफिसर कशिश को उठा भी नहीं पा रही होती है, तो वो अपने अपने सहारा अपना सहारा देते हुए उसे धीरे धीरे वहाँ से ले जाती है। लेकिन जितने भी कदम उसने चला था उस हर एक कदम में उसकी आंखें बिल्कुल भी मतलब बंद नहीं हो रही होती है। उसकी आंखों से बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा आंसू निकल रहा होता है। उसकी पूरी आंखें रेड हो गई थी। वो बार बार ऑफिसर कशिश को बोल रही होती है कि please wake up, please wake up, हम कुछ टाइम के बाद हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे, प्लीज़ अपनी आंखें बंद मत करो। ये वर्ड वो बार बार ऑफिसर कशिश के लिए बोल रही होती है। ऑफिसर कशिश जो रहती है डॉक्टर अनाया की ये हालत देख करके उसे बहुत ज़्यादा पेन हो रहा होता है। उसे लग रहा था कि वो सब मेरी वजह से है, ये सारा जो दर्द है वो सब मेरी वजह से है। ये सारा कुछ जो डॉक्टर अनाया को देख करके ऑफिसर के अंदर फील हो रहा होता है। कुछ टाइम के बाद वहाँ पे जो बाकी के कॉप रहते हैं वहाँ पे आ जाते हैं, जो कि इन दोनों को इस हालत में देखते हैं तो बहुत ज़्यादा वो शॉक्ड हो जाते हैं। देन वो बाकी के कॉप जो रहते हैं डॉक्टर अनाया को अलग करके पकड़ लेते हैं और हमारे ऑफिसर कशिश को सीधा और डॉक्टर के पास मीन्स हॉस्पिटल के लिए रवाना किया जाता है। जो कॉप रहते हैं डॉक्टर अनाया से बातचीत करने का ट्राई कर रहे होते हैं, लेकिन डॉक्टर अनाया इस हालत में नहीं थी कि उनकी किसी भी क्वेश्चन को आंसर दे सके। तो डॉक्टर अनाया को जो रहता है उसे कस्टडी पे लिया जाता है और बाकी के जो कॉप रहते हैं वहाँ पूरी जगह पे अच्छे से मतलब चेकअप करते हैं ताकि यहाँ पे कोई और बंदा ना छूटे। इसी बीच इनको उस गैंगस्टर के बारे में पता चल जाता है, उस गैंगस्टर को भी उठाया जाता है और उस लड़की को भी उठाया जाता है जो कि इस टाइम बेहोश थी। तो हमें एक घंटे पहले का सीन दिखाया जाता है जिस टाइम डॉक्टर अनाया जो रहती है उसे ऑफिसर कशिश वहीं पे रुकने के लिए बोलकर वहाँ से निकल जाती है। वहाँ पे रुकने के बाद जो डॉक्टर अनाया रहती है वो बहुत ज़्यादा चिंता कर रही होती है ऑफिसर कशिश को लेकर के, कहीं उससे कुछ प्रॉब्लम तो ना हो, कोई उसके ऊपर वार तो नहीं किया है। ये सारी बुरा जो बुरा ख्यालात थे उसके माइंड में चलना स्टार्ट हो जाते हैं, जिस वजह से डॉक्टर अनाया जो रहती है उस लड़की की साइड देखते हुए बोलती है तुम यहाँ पे प्लीज़ बैठी रहो। तो लड़की जो है थोड़ा सा बदतमीजी टाइप करने लगती है कि मैं क्यों बैठूँ, तुम लोग मुझे यहाँ पे बंद करके रखे हो, मैं तो नहीं रखी हूँ ना, तुम चली जाओ, मैं यहाँ से निकल के चली जाऊंगी। ऐसे बोल के वो लड़की जो रहती है डॉक्टर अनाया के साथ बहस करने स्टार्ट कर कर देती है, जिसकी वजह से डॉक्टर अनाया जो रहती है ऑटोमेटिकली गुस्से में आ जाती है, उस लड़की के पास जाती है। जिस तरीके से वो पास आ रही थी उस लड़की का जान में जान मतलब जान जो रहता है ना हलक में आ जाता है। वो बहुत ज़्यादा डर जाती है कि यार ये लड़की कर क्या रही है। इसी बीच जो ऑफिसर सॉरी डॉक्टर अनाया रहती है ना, वो बहुत ज़्यादा क्लोज उस लड़की की आ जाती है और उसके बाल को पकड़ के खुद से थोड़ा दूर करते हुए बोलती है, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझसे इस तरीके से बात कर सको। ऐसे बोल के उसके नेक के ऊपर वार कर देती है। उस वार की वजह से वो लड़की वहीं पे बेहोश हो जाती है। उस लड़की को वहीं पे लिटा देती है जो हमारी सॉरी डॉक्टर अनाया रहती है और उसके साइड देखते हुए बोलती है, तुम्हारी औकात ही नहीं है कि तुम मुझसे इस तरीके से बात करो और मुझसे बहस करो। जब तुम्हारी औकात हो तब मुझसे बात करना। ऐसे बोल के वो गुस्से से उस लड़की की साइड देखती है और वहाँ से वो निकल जाती है और बोलती है कि अगर ऑफिसर कशिश ने तुम्हारा ख्याल रखने की बात नहीं बोली रहती तभी मैं तुम्हें जिंदा जिंदा नहीं रखती, जिंदा ही काट देती। ऐसे बोल के वहाँ से वो गुस्से से निकल जाती है। वहाँ से निकलने के बाद वो सीधा उस रूम में पहुँच जाती है जहाँ पे वो गैंगस्टर और हमारी ऑफिसर के बीच बहुत गंदा वाला फाइट हो रहा था। इस सीन के बाद हमारा जो टाइम था ना प्रेजेंट में आ जाता है, जहाँ पे डॉक्टर अनाया को लेकर के जो कॉप रहते हैं सीधा क्राइम ब्रांच की साइड निकल जाते हैं। इस बीच डॉक्टर अनाया को ऑफिसर कशिश से मिलने बिल्कुल भी नहीं दिया जाता है। और दूसरे साइड जो ऑफिसर कशिश के जो फैमिली मेम्बर्स थे, जो उसकी भाभी थी, I mean brother in law, then उसकी छोटी सी बेबी गर्ल, देन उनके मम्मा, इन सबको इन्फॉर्म किया जाता है। इस बीच मिस्टर राठौर भी वहाँ पे आ जाते हैं और वहाँ पे आने के बाद देखते हैं कि doctor Anaya sorry officer Kashish की हालत बहुत ज़्यादा सीरियस है और उसके जो टमी से बहुत ज़्यादा ब्लड जो रहता है ना लॉस्ट हो गया था, जिसकी वजह से डॉक्टर उनके ब्लड की मांग कर रहे होते हैं जो कि बहुत रेयर था। और इस बीच इनको वो ब्लड ग्रुप वाला बंदा नहीं मिल रहा था। देन उनके पास जितने भी ब्लड थे वो फिनिश हो गए थे। जो हमारा ऑफिसर राठौर था वो गुस्से से डॉक्टर के ऊपर चिल्लाते हुए बोलता है, तुम कैसी भी हालत में हमारे ऑफिसर को ठीक करो, वो हमारे ब्रांच का काबिल ऑफिसर है। ऐसे बोल के वो गुस्से से उस बंदे की साइड, आई मीन डॉक्टर की साइड देखकर बोल रहा था। जो डॉक्टर रहता है कुछ टाइम के लिए वो भी बहुत ज़्यादा डर जाता है और बोलता है, सर डोंट वरी, हम ट्राई कर रहे हैं, हमें इनका ब्लड ग्रुप का जो ब्लड है वो नहीं मिल रहा है, इनका जो ब्लड है वो बहुत ज़्यादा रेयर है। तो राठौर को हर एक डिटेल दिया जाता है। तो राठौर जो रहता है हर एक हॉस्पिटल में जाकर फ़ोन लगाता है और उन सारे डॉक्टर्स के ऊपर भी अच्छा खासा दबाव डाल देता है, जिसकी वजह से वो सभी जो रहते हैं ब्लड ढूंढने में लग जाते हैं। करीबन 20 मिनट के बाद इनको ब्लड के बारे में पता चल जाता है। देन वो लोग ऑपरेशन के लिए चले जाते हैं। करीबन 10 मिनट के बाद वहाँ पे ब्लड आया जाता है और उस ब्लड को उनके ऊपर इंजेक्ट किया जाता है। इस बीच ऑपरेशन जो थिएटर से वो बंदे सारे के सारे, आई मीन डॉक्टर जो रहते हैं बाहर आते हैं। मिस्टर राठौर जो रहता है बोलते हैं क्या हाल है उनका, भी सब ठीक है ना? तो वो बंदे जो रहते हैं, आई मीन डॉक्टर जो रहते हैं, वो 2 घंटे के ऑपरेशन के बाद बाहर आए रहते हैं। वो बोलते हैं कि आप चिंता मत करिए, वो ठीक है, बट थोड़े से खतरे से बाहर तो नहीं है लेकिन खतरे में है, उम्मीद करते हैं वो जल्दी ठीक हो जाए।
ऐसे बोल के वहाँ से निकल जाते हैं, क्योंकि उनको पता था अगर कुछ टाइम और यहाँ पे रहे और उन्होंने कुछ ऐसे वर्ड यूज़ कर दिए जिसकी वजह से मिस्टर राठौर जो है गुस्से में आ गए तो इनकी खैर नहीं है। इस वजह से वो सारे डॉक्टर जो रहते हैं वहाँ से पतली गली लेकर निकल जाते हैं। मिस्टर राठौर जो है बार बार ऑफिसर कशिश के साइड देख रहे होते हैं। उनको बहुत ज़्यादा डर था क्योंकि डॉक्टर ने बताया था कि इनका कंडीशन बहुत ज़्यादा सीरियस है, लेकिन ऊपर वाले का शुक्र है ज़्यादा भी मतलब वो नहीं हुआ है। अगर इनको जल्दी होश आ गया तो ऑब्वियसली ये ठीक हो जाएंगे। ऐसे बोल के वो डॉक्टर वहाँ से निकल गया था। तो ये सारी बातें जो रहता है हमारे मिस्टर राठौर के माइंड में चल रहा होता है। जो उसकी बेटी की सासू मम्मी मतलब मम्मी थी हमारे मिस्टर राठौर की समधन जो थी, वो भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट में थी। उनके भी बहुत ज़्यादा मतलब वो भी बहुत ज़्यादा पेन में थी कि यार क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ये सब क्या हो रहा है, मैंने पहले अपने बेटे को खो दिया, अब ऐसा ना हो कि मैं अपनी बेटी को भी खो दूँ। ये सारी चीज़ें उनकी मॉम की माइंड में चल रहा होता है। जो उनकी की वाइफ जो थी उनको संभालते हुए बोलती है, मम्मा प्लीज़ चिंता मत करिए, आप इस तरीके से अगर चिंता करेंगी तो आपका बीपी हाई हो जाएगा और मैं नहीं चाहती कि आपका तबीयत ख़राब हो। आप देख रहे हो ना कैसे हैं वो, तो प्लीज़ आप प्लीज़ खुद के ऊपर कंट्रोल करिए, काबू करिए। ऐसे बोल के अपनी सास की ओ, मतलब अपनी सासू माँ को समझा रही होती है। जो हमारी मम्मा रहती हैं, आई I mean mean, हमारी ऑफिसर की मम्मा रहती हैं, वो शांत हो जाती हैं, अपनी बेटी की साइड बहुत प्यार से देख रहे होते हैं। और ऐसे धीरे धीरे टाइम भी बीतता जाता है और कब इवनिंग से नाइट, नाइट से मॉर्निंग और मॉर्निंग से दोपहर हो जाता है, इनको भी पता नहीं चलता। दोपहर के टाइम डॉक्टर अनाया जो रहती हैं वो क्राइम ब्रांच में रहती हैं, जहाँ पे उनसे सवालात करने के लिए कुछ आ, मतलब सीनियर ऑफिसर वहाँ पे थे जो उनसे सवालात कर रहे होते हैं। इन सारे सवालात को सुनकर जो डॉक्टर अनाया रहती हैं वो गुस्से में आ जाती हैं, वो खुद के ऊपर कंट्रोल कब से कर रही होती हैं, लेकिन इस टाइम जो ऑफिसर रहते हैं वो बहुत ज़्यादा सीनियर थे, इसलिए वो खुद के ऊपर कंट्रोल करके वहाँ पे चुपचाप बैठ रही होती है। और डॉक्टर से जितने भी सवाल किया जाता है उसके सही सही आंसर डॉक्टर अनाया देती है। इसी बीच जो ऑफिसर रहते हैं वो गुस्से से बोलते हैं कि अगर आप लोग जानते थे कि बैकअप आ रहा है तो आप लोग अपनी गलती की वजह से क्यों उस गैंगस्टर को पकड़ने के लिए चले गए थे। आप लोगों को पता है ना, ये अगर हम कुछ टाइम भी लेट हो जाते तो ऑफिसर ऑफिसर कशिश के साथ क्या हो सकता था। ये बात सुन करके डॉक्टर अनाया का सर एक बार के लिए ऊपर हो जाता है, लेकिन फिर से नीचे हो जाता है, क्योंकि उसे पता था अगर कुछ टाइम भी लेट हो जाता तो अभी ऑफिसर कशिश जो रहती इस दुनिया में रहती ही नहीं। ये सारी बातें डॉक्टर अनाया के माइंड में चल रहा होता है, लेकिन खुद के ऊपर कंट्रोल करके उनके सारे क्वेश्चन का आंसर दे रही होती है। और दूसरे साइड जो ऑफिसर कशिश रहती है उसकी आंखें खुल जाती हैं और इस चीज़ को देख करके जो उसके मम्मा और भाभी रहती हैं वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं। वो दोनों जो रहती हैं डॉक्टर सॉरी ऑफिसर सॉरी ऑफिसर कशिश के पास आ जाती हैं। ऑफिसर कशिश के पास आती हैं, उसके हाथों को पकड़ते हुए उसकी मम्मा होल्ड करते हुए बोलती है, बेटा आई हो कि ना, कुछ तो बोलो, कब से तुम्हारा वेट कर रही थी, तुम्हारे जगने का वेट कर रही थी, तुम्हें पता है मुझे कितना डर लग रहा था, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं, मेरा क्या होता बेटा। ऐसे बोल के अपनी बेटी के पास बहुत ज़्यादा रोने लगती है। तो उनकी जो दूसरी बेटी आई मीन उनकी बहू जो रहती है, उनको संभालने का ट्राई कर रही होती है कि मम्मा प्लीज़ खुद के ऊपर काबू करिए, अगर आप इस तरीके से बिहेव करेंगी तो कशिश को कौन संभालेगा मम्मा, प्लीज़ खुद के ऊपर कंट्रोल करिए। ये सारी बातें जो रहती हैं उनकी बहू उनसे बोल रही होती हैं, तो उनकी मम्मा को भी ये बातें सही लग रही होती हैं और वो खुद के ऊपर कंट्रोल कर रही होती है और अपनी बेटी की साइड बहुत प्यार से देख रही होती है। जो हमारी ऑफिसर कशिश रहती है अपनी टिमटिमाती आंखों से अपनी मम्मी और अपनी भाभी की साइड देख रही होती है। वो बात वो बात करने का ट्राई कर रही होती है, लेकिन उनके जुबान से आवाज़ भी नहीं निकल रहा होता है, क्योंकि उनके बॉडी में बहुत ज़्यादा अभी तक मतलब ब्लड जो रहता ना बह चुका था, जिसकी वजह से उनके बॉडी के साथ साथ उनका पूरा शरीर ही कमज़ोर हो गया था और वो बिल्कुल भी बात करने के मूड में नहीं थी। आई मीन मूड में नहीं भाई, बात करने की और नहीं थी, वो बिल्कुल भी बात नहीं कर पा रही होती है, उनकी आवाज़ बिल्कुल भी कानों तक नहीं पहुंच रही होती है। ऑफिसर कशिश सोच रही थी कि वो तो बात कर रही है, मम्मा सुन रही है, लेकिन ये सब कुछ नहीं था, वो बस बात कर रही होती है, मम्मा जो है उसे जानने का समझने का ट्राई कर रही होती है, क्योंकि उन्हें बिल्कुल भी कुछ समझ नहीं आ रहा था। कुछ टूटी फूटी आवाज़ें उनकी मम्मा के कानों पे पहुंच रही होती हैं। तभी जो डॉक्टर रहते हैं वहाँ पे चेकअप के लिए मतलब देखने के लिए वहाँ पे आ जाते हैं। तो इस हर हालत में उनको देख करके उन्हें अच्छा लगता है कि यार फाइनली ये जो रहते हैं मतलब बुरे कंडीशन से अच्छे कंडीशन की साइड बढ़ रहे हैं। सो हे माय गाइस, देखते हैं कि इस नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है। क्या डॉक्टर अनाया को जेल हो जाएगी, जो कि उसने कोई गलती नहीं की है, तो क्या सच में इनको जेल हो जाएगी या नहीं होगी? देखेंगे इसके नेक्स्ट एपिसोड में। स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइएगा और अपना ध्यान रखिएगा। Love you all, bye bye, see you.